हलो दोस्तों आप सभी का मारे ज़ें स्टेडी रूपे चुकेशन में स्वागत है आज के इस वीडियो में हम 36 गर सिक्षक भरती के लिए इंगलिस पेड़ागागी के कुछ महत्पूर एमसी की प्रशनों पर चर्चा करेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं पहला प्रशन दिया गया है दा परपास आफ टेक्स्ट बूक स्टेड़ी इस टेक्स्ट बूक स्टेड़ी का उद्दिश से क्या होता है बच्चों को उनके सब्जेक्ट मैटर में मास्टरी देना दूसरा है टू कम्प्लीट दा कोर्स इन लेश टाइम कम समय में कोर्स को पूरा करना तो इसका सही अंसर होगा अगला प्रशन है इसका सही अंसर होगा इन तीनों के माध्यम से क्या जाता है अगला प्रशन है इकॉर्डिंग टो यू विच इस दा मोस्ट इंपोर्टेट प्रिंस्पल आप टीचर तुम्हारे अनुसार सबसे इंपोर्टेट प्रिंस्पल कौन सा होता है टीचर का सब्जेक्ट मैटर टीचिंग मैथाड रिलेशन बिट्वीन टीचर एंड इस्टुडेंट दा फरनीचर आप दे स्कूल तो इसका सही अंसर होगा थाड़ आप्शन अगला क्वेशन है बच्चों को उनके रिस्पॉंसिबल रोल लर्निंग में लेने के लिए उन्हें सक्चम बनाना और फोर्थ है अल आप दा बो तो इसका सही अंसर होगा फोर्थ आप्शन कॉंसेप्ट आफ प्रॉब्लम बेज़ लर्निंग में ये सभी सामिल होते हैं कि क्लास एक्टिविट प्रॉब्लम के अराउंड कंस्ट्रक्ट करना चाहिए स्टुडेंट को एंक्वायर और लर्निंग में एक्टिव पार्टिसिपेशन होना चाहिए और बच्चों को उनके सीखने में रिस्पॉंसिबर रोल के लिए उन्हें सक्षम बनाना चाहिए अगला प्रशन है दा फस्ट अमेरिकन साइकोलोजिस्ट हू इंट्रोडिश्ड दा कॉंसेप्ट रेंफॉर्समेंट फॉर लर्निंग वास तो इसका सही अंसर होगा सेकेंड ओप्शन इल थॉर्न डिक के द्वारा कॉंसेप्ट और रेंफॉर्समेंट फॉर लर्निंग दिया गया अगला प्रशन है वू एमॉंग दा फॉलॉविंग इंफेसाइसेस एसार कनेक्शन फॉर लर्निंग फर्स्ट है पावलाव, सेकेंड है वाट्शन, थर्ड है थॉर्न डिक और फॉर्थ है ओल अप दिस तो इसका सही अंसर होगा फॉर्थ ओप्शन ओल अप दिस इसमें से सभी एसार कनेक्शन फॉर लर्निंग में सामिल है अगला प्रशन है, टीचिंग थियोरी, सिक्षक की मदद करता है फर्स्ट, दा कॉमन फेक्टर ओफ टीचिंग और लर्निंग यह टीचिंग और लर्निंग का कॉमन फेक्टर है दूसरा है दा प्यूपिल वेल थार्ड है, हाव टू एडॉप्ट दा स्टैटजी तू दा सभ्जेक्ट मैटर और फोर्थ है औल अप दा बो इसका सही अंसर होगा फोर्थ औल अप दा बो टीचिंग त्योरी सिक्षक को टीचिंग और लर्निंग की कॉमन फेक्टर जानने में मदद करता है साथ ही अभी द्यार्थियों को अच्छा बनाता है और साथ ही यह सब्जेक्ट मैटर से जुड़े स्टैटजी को कैसे स्विकार करना है उसे सिखाता है अगला प्रशन है टीचिंग तीचिंग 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 क्या क्या देता है तो इसका सही अंसर होगा और साथ ही प्रिंस्पल के बारे में बताता है कि इस टेडी को कैसे एफेक्टिव और बनाया जाए सेकेंड है नौलेज अबाउट डिफरेंट लेवल आफ टीचिंग कि इस टेडी के बारे में नौलेज प्रवाइट करता है शाथ ही वह टीचिंग मौरल को भी बताता है और नौलेज अबाउट हाव टू इन्वेश्टिगेट टीचिंग किस तरह आपको टीचिंग को इन्वेश्टिगेट करना है और साथ ही आपको problem को किस प्रकार solve करना है अगला प्रशन है which aspects of learning is to be considered while implementing child center learning Child center learning को implement करते समय हमें कौन से aspect को consider करना चाहिए First है area of learning, दूसरा है teaching strategies, accommodate intellectual and emotional need Third है students social need all of the both तो इसका सही अंसर होगा fourth option all of the both Child center learning को implement करते समय area of learning, teaching strategy जो उनको intellectual और emotional need के नुसार हो और साथ ही student के social need इन सब को fulfill कर सके ऐसे aspect of learning को consider करना चाहिए और इस वीडियो का खरी प्रशन According to psychoanalysis theory, deviant behavior is caused due to According to psychoanalysis theory, बुरा बेवहार किस कारण पाय जाता है First है, unconsiseness mind active in him, जो अचितन दिमाग होता है उसके activation के कारण दूसरा है, represented desire of the individual, उनकी जो रत के नुसार Both of double, none of double तो इसका सही अंसर होगा Second, represented desires of the individual, उसके अकेले की जो रत के नुसार तो ये हुआ, English Pedagogy के कुछ महतपूर प्रशन हमारे चैनल पर आपको और रेड़ी सिक्षक भरती से जुड़े ऐसे ही वार वीडियो प्लब्द हैं जिसे आप हमारे प्लेश पर जाकर देख सकते हैं